पार्टी देती है तो आप काटने का काम करते हैं मैं तो योगी जी के नारे में कोई घलत बात नहीं देखता इस देश का इतिहास देखिए जब जब ये देश जातियों में बटा प्रांतों में बटा समुदायों में बटा तब तक ये देश गुलाम हुआ तेश भी कटा और व्यक्ति भी कटे इसलिए बटेंगे तो कटेंगे ये इस देश का इतियास रहा है और मैं समझ नहीं पाता हूँ कि अगर कोई ये कहता है कि बाटिये मत और बटिये मत तो इसमें अब्जेक्शन लेने की क्या बात है क्योंकि जब मुसल्मान समाज कहता है कि हमें एकजूट होना चाहिए तो उनको एंटी नैशनल का दरजा दिया जाता है उनको सेपरेटिस कहा जाता है कि आप एक गुट बना रहे हैं आप यू आर नॉट इंटेग्रेटिंग विद रेस्ट दे कंट्री लेकिन जब हिंदू समुदाय कहता है तो उसे नैशनलिजम का दरजा दिया जाता है सवाल यह है कि आप अगर किसी परपस के लिए एक आ रहे है आप एक जूट हो रहे हैं बहुत अच्छे बात है लेकिन लोकसभा में हमने क्या देखा लोकसभा में हमने देखा वोट जिहाद लोकसभा में उनके धर्मस्तलों से बैनर लगाएगे महाविकास आगाली को वोट नहीं दिया तो अल्ला की साथ बहिमानी है ऐसे वोट लगाएगे ऐसे बैनर लगाएगे मैं तो तमाम सेकुलर वादी जो अपने आपको मानते हैं उनको पूछता हूँ यह कौन सा सेकुलरिजम है कसमे दिलाएगे लोगों को और परपस क्या है डिफिट मोदी पर आपकी पार्टी भी कहते हैं राम को लेके आएए हम उने ले आएँगे तो गामा है और क्या दिखिए राम को लाएए हैं हम उनको लाएँगे यह कहने में कोई गलत नहीं लेकिन इस प्रकार की बात करना कई हमारी पार्टी ने मंदिरों में लोगों को जमा करके भगवान की कसम